Hello everyone. So we are solving the Intext Questions of the chapter Electrochemistry and today we will discuss question number 11. So the question is, suggest a list of metals that are extracted electrolytically. क्या बताना है बेटा आपको? कुछ metals के नाम बताने हैं, एक लिस्ट बनानी है उन metals की जिनको आप electrolysis के थ्रू एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। कैसे बताएँगे बेटा? इसके लिए हम लेंगे इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। ये इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जो आपके बुक में गिवन है उसका हमने लिया है एक पार्ट, ठीक है, ये लोअर पार्ट है उस सीरीज का, मतलब यहाँ पर ये है आपके पास हाइड्रोजन, हाइड्रोजन से नीचे वाले एलिमेंट्स हमने लिए हैं, राइट। ये यहाँ पर है बेटा इंक्रीजिंग, जब आप ऊपर से नीचे की तरफ जाएँगे तो कुछ इंक्रीज हो रहा है। क्या इंक्रीज हो रहा है यहाँ पर? रिड्यूसिंग एजेंट की स्ट्रेंथ। जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे की तरफ आएँगे तो strength of reducing agent increase होगा, मतलब यहाँ पर जो सबसे लास्ट में है लिथियम, ये लिथियम सबसे अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, मतलब हम इसको यूज करके किसी दूसरी स्पीशीज को रिड्यूस करवा सकते हैं। और इसका खुद का क्या होगा बेटा? इसका खुद का होगा ऑक्सीडेशन। क्लियर? तो हम कैसे चेक करेंगे कि कौन से metals का electrolysis हमें करवाना है? देखो बेटा, जब हम छोटी क्लासेस में होते हैं तो हमने पढ़ा है कि जो रिएक्टिविटी सीरीज में टॉप मोस्ट metals होते हैं वो क्या होते हैं? वो बहुत ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, इसीलिए हम उनको electrolysis के थ्रू एक्सट्रैक्ट करते हैं। होता क्या है बेटा, ओर से हम निकाल लेते हैं मेटल ऑक्साइड, मेटल को हम उसकी ऑक्साइड की फॉर्म में ले आते हैं और उसके बाद हम करवाते हैं उसका रिडक्शन। रिडक्शन करवाने के लिए जनरली यहाँ पर यूज किया जाता है कार्बन को, ठीक है। और जब यहाँ पर रिडक्शन हो जाएगा तो क्या मिलेगा आपको? मेटल ऑक्साइड से आपको मिल जाएगा मेटल। यहाँ पर ये जो आपको मेटल मिला है बेटा, इसको बोलते हैं क्रूड मेटल, ठीक। उसके बाद लास्ट में आप इसकी करवा लेते हैं रिफाइनिंग और फाइनली आपको प्योर मेटल वहाँ पर मिल जाता है। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि कौन से metals हैं जिनको आप इस तरीके से नहीं कर पाएँगे एक्सट्रैक्ट। देखो बेटा, ऐसे metals जिनको आप कार्बन को यूज करके रिड्यूस नहीं कर सकते, उन metals का हम electrolysis करवाते हैं। अगर हम यहाँ पर इस सीरीज में देखें तो जिनकी ई नॉट की वैल्यूज नेगेटिव है, जैसे minus three point zero five, minus two point nine three, minus two point eight seven, ये क्या है बेटा? ये इन metals की रिडक्शन पोटेंशियल गिवन है। तो जिसकी जितनी ज्यादा नेगेटिव रिडक्शन पोटेंशियल होगी, इसका मतलब होगा कि वो होगा बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट्स, और जो जितना अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा वो क्या करेगा बेटा, सामने वाले को जाके रिड्यूस करेगा और खुद उसका ऑक्सीडेशन होगा। तो जो सबसे अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है लिथियम, क्या कोई इसको रिड्यूस कर सकता है? नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए हम करवाते हैं इनका electrolysis. तो आपके पास कौन कौन से metals हो सकते हैं बेटा? ये जो लास्ट वाले metals हैं आप इनको ले सकते हैं। आपके पास हो सकता है पोटेशियम, कैल्शियम, सोडियम, मैग्नीशियम, ये सारे metals को आपको electrolysis के थ्रू ही एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि इनको हम किसी भी तरीके से रिड्यूस नहीं करवा पाएंगे बाय यूजिंग कार्बन और एल्यूमिनियम। बस इतना आंसर करना था आपको। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए बाय बाय।